नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का मंथन में स्वागत करता हूं। आज हम लोग अपने 20-20 Series के अंतर्गत कुल 35 प्रश्नों को देखेंगे। यह जो 35 प्रश्न है झारखंड लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित JPSC की प्रतियोगिता परीक्षा से लिया गया है। यहाँ मैं एक चीज़ उल्लेखित करना चाहूँगा कि पिछले 20-20 Series में प्रमोद पटेल जी ने एक सुझाव दिया था कि आप 40-40 का एक सीरीज़ लेकर के आइए और एक सीरीज़ में 40 प्रश्न को आप यहाँ पे शामिल कीजिए। तो सर्वप्रथम मैं प्रमोद पटेल जी को धन्यवाद देना चाहूँगा कि आपने अपना मूल्यवान सुझाव मुझे दिया है और मैं इस पर कोशिश कर रहा हूँ कि मैं 40-40 Series के भी प्रश्न यहाँ पर लेकर के आऊँ ताकि आप लोगों की जो तैयारी है वह आगे रहे और अच्छी तरह से आप लोग तैयारी कर सके और आने वाले विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में आप लोग सफल हो सके। तो इसी नोट के साथ में आइए शुरू करते हैं हमारा आज का यह 20-20 Series. तो हमारा पहला प्रश्न है आज का कि भारत में हड़प्पा का बृहत स्थल है। ऑप्शन ए है राखीगढ़ी, ऑप्शन बी है धौलावीरा, ऑप्शन सी है कालीबंगन, ऑप्शन डी है लोथल। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए राखीगढ़ी। आधुनिक शोध के अनुसार भारत में हड़प्पा का जो बृहत स्थल है वह स्थल है राखीगढ़ी। ध्यान रखिएगा, राखीगढ़ी हमारा प्रमुख बृहत स्थल है। इससे संबंधित जो प्रमुख शोध है उसका मैं डिटेल से जो आर्टिकल्स पब्लिश किए गए थे 17 और 18, 16-17 में, उससे संबंधित जो भी आर्टिकल्स हैं मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आर्टिकल्स को चेक कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि ऋग्वैदिक जनसभा जो न्यायिक कार्यों से संबंधित थी कौन सी थी? तो ऑप्शन ए है सभा, ऑप्शन बी है समिति, ऑप्शन सी है विदाथा, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से सभी। तो यहाँ इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए सभा। सभा जो थी ऋग्वैदिक कालीन जनसभा थी जो कि न्यायिक कार्य संपन्न किया करती थी। सभा मूल रूप से वृद्ध एवं संभ्रांत जनों की सभा थी। ध्यान रखिएगा, सभा कैसी लोगों की संस्था थी? तो वृद्ध और संभ्रांत जनों की संस्था थी। इसके सदस्यों को, सभा के सदस्यों को पितर या हिंदी में कहें तो पिता कहा जाता था। तथा यह मूल रूप से कैसे कार्य करती थी? तो न्यायिक कार्य। अन्य जो संस्थाएं थी ऋग्वैदिक काल में वह थी समिति या जनसाधारण की सभा थी, जनसाधारण की सभा थी। तथा एक अन्य समिति थी जो सर्वाधिक प्राचीन समिति है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? विद्वत। तो विद्वत सर्वाधिक प्राचीन समिति थी और यह एक सैन्य समिति थी, यह एक सैन्य समिति थी। अगला प्रश्न है कि यमक बुद्ध पिटक से संबंधित है, कौन सा है पिटक? तो ऑप्शन ए है सुत पिटक, ऑप्शन बी है विनय पिटक, सी है अभिधम्म पिटक और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा यमक जो है वह बौद्ध ग्रंथों के अभिधम्म पिटक से संबंधित है। अभिधम्म पिटक से संबंधित है कौन? यमक। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि पिटक का आशय क्या होता है? पिटक का आशय होता है पिटारी। पिटक का आशय पिटारी है। तथा इस पिटकों में तीन पिटक हैं, सुत पिटक, विनय पिटक एवं अभिधम्म पिटक। अभिधम्म पिटक में बौद्ध मत की दार्शनिक व्याख्या। ध्यान रखिएगा कि अभिधम्म पिटक में बौद्ध धर्म के विभिन्न सिद्धांतों की धार्मिक व्याख्या की गई है। वहीं सुत पिटक में बुद्ध के उपदेश एवं सिद्धांत, बुद्ध के उपदेश एवं सिद्धांतों की चर्चा की गई है। साथ ही साथ विनय पिटक जो है, इस पिटक में बौद्ध धर्म में अनुशासन से संबंधित विभिन्न विधान, नियम एवं उपनियम आदि प्रदान किए गए हैं, जिनका अनुपालन करना बौद्ध भिक्षु और भिक्षुणियों के लिए अनिवार्य था। यहाँ उल्लेखनीय तथ्य है कि ये जो पिटक हैं, ये तीनों पिटक की रचना पाली भाषा में की गई है। पाली भाषा में त्रिपिटकों की रचना की गई है। अगला प्रश्न है कि चीनी यात्री जिसने छठी शताब्दी में भारत दर्शन किया है, प्रथम ऑप्शन है Yuan Chwang, option B Fahien, option C Sung Yun, option D I Ching. तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सुंगयुन ने छठी शताब्दी में भारत का दर्शन किया था। यदि हम लोग क्रम से देखें कि किन किन चीनी यात्रियों ने भारत का यात्रा की थी, तो पहले यात्री थे फाहियान। फाहियान जो थे ये गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य, ध्यान रखिएगा चंद्रगुप्त नरेश विक्रमादित्य द्वितीय के दरबार में ये आए थे और मध्य देश की यात्रा की थी। इन्होंने मध्य देश के विभिन्न प्रकार के विभिन्न विषयों के ऊपर लिखा है। साथ ही दूसरे यात्री थे सुंगयुन। सुंगयुन जो थे छठी शताब्दी में भारत आए थे तथा भारत में इन्होंने बौद्ध धर्म से जुड़ी हुई विभिन्न बौद्ध धर्म की प्राप्तियां यहाँ पर एकत्र की थी। और तीसरे यात्री हैं युआन चुआंग, जिन्हें हम लोग वेनसांग के नाम से जानते हैं। इन्हें यात्रियों का राजकुमार भी कहा जाता है। और वेनसांग जो थे ये 629 से लेकर 645 तक भारत में रहे थे। लगभग 15 वर्षों तक भारत में वेनसांग ने अपना बिताया था तथा इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय में ज्ञान भी अर्जित किया था, वहाँ पर इन्होंने पढ़ाई भी की थी। वेनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था तथा इसका जो प्रसिद्ध ग्रंथ है वेनसांग का वह है सियुकी। सियुकी नाम से इनका ग्रंथ प्रचलित है तथा इन्होंने इस ग्रंथ में वर्णन किया है कि जब वेनसांग सिंध पहुंचा था तो सिंध का शासक कौन था? सिंध का शासक एक शूद्र था, जो अत्यंत ही उल्लेखनीय है। इसके पश्चात हम लोग देखते हैं कि इत्सिंग भारत भ्रमण पर आया था। अगला प्रश्न है कि चालुक्य शासक पुलकेशिन की हर्ष पर विजय का वर्ष क्या है? पुलकेशिन द्वितीय जो कि चालुक्य शासक थे और हर्षवर्धन जो जिसे हम लोग अंतिम हिंदू सम्राट भी कहते हैं, उस पर विजय का वर्ष क्या था? ऑप्शन ए है 612 ईस्वी, ऑप्शन बी 618 ईस्वी, ऑप्शन सी 622 ईस्वी, ऑप्शन डी 634 ईस्वी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा 618 ईस्वी, ऑप्शन बी। चालुक्य शासक पुलकेशिन ने हर्षवर्धन को 618 ईस्वी में नर्मदा नदी के तट पर, ध्यान रखिएगा नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था। और यह जो तथ्य है यह 2016 ईस्वी में भंडारकर ओरिएंटल रिसर्च इंस्टीट्यूट के एक रिसर्च पेपर में यह प्रकाशित हुआ था कि यह जो युद्ध था, यह युद्ध कब हुआ था? 618 ईस्वी में। अगला प्रश्न है कि चुंबकीय दिशा सूचक का भारतीय महासागरों में प्रयोग की आरंभिक सूचना किसके द्वारा दी गई थी? ऑप्शन ए है मार्को पोलो, ऑप्शन बी है इब्न बतूता, ऑप्शन सी है सदरुद्दीन मोहम्मद औफी और ऑप्शन डी है निकोलो कोंटी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा सदरुद्दीन मोहम्मद औफी ने भारतीय महासागरों में चुंबकीय दिशा सूचक यंत्र के प्रयोग की प्रारंभिक जानकारी दी थी। सदरुद्दीन मोहम्मद औफी की जो कृति है उसे हम लोग कुंजुल तिजार, कुंजुल तिजार के नाम से जानते हैं, जो इनकी प्रमुख कृति है। आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, प्रथम वास्तविक मेहराब किस सल्तनत कालीन स्मारक में दृश्यातीत है, या किसमें प्रथम वास्तविक मेहराब सल्तनत काल के किस इमारत में दृष्टिगोचर होता है? ऑप्शन ए है इल्तुतमिश का मकबरा, ऑप्शन बी है बलबन का मकबरा, ऑप्शन सी है अलाई दरवाजा, ऑप्शन डी है कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, बलबन के मकबरे में हम लोग प्रथम वास्तविक मेहराब देखते हैं। और यह जो मकबरा है इस्लामी शैली में निर्मित प्रथम मकबरा है। इस्लामी शैली में निर्मित प्रथम मकबरा, अत्यंत ही महत्वपूर्ण मकबरा है ये। और इसके पश्चात अगर हम देखें तो इस्लामी शैली में निर्मित प्रथम मस्जिद कौन सी है? तो इसका उत्तर हो जाएगा जमात ए खाना मस्जिद। जमात ए खाना मस्जिद का जो निर्माण हुआ था वह प्रथम इस्लामी शैली में निर्मित मस्जिद है। अब यहाँ आप लोग इस एक प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं कि जमात ए खाना मस्जिद का निर्माण किस सल्तनत कालीन शासक के युग में करवाया गया था। अगला प्रश्न है कि अति कट्टरपंथी सूफी संप्रदाय था। ऑप्शन ए है चिश्ती, ऑप्शन बी है सुहरावर्दी, ऑप्शन सी है नक्शबंदी, ऑप्शन डी है कादरी। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा ऑप्शन सी नक्शबंदी। परंतु यहाँ ध्यान देने योग्य तथ्य है कि यह जो प्रश्न है JPSC 2016 का प्रश्न था और यहाँ पर JPSC ने ऑप्शन बी सुहरावर्दी को सही आंसर माना है। यहाँ हम लोग देख लेते हैं कि नक्शबंदी संप्रदाय जो था, नक्शबंदी संप्रदाय यह संगीत का विरोध करता था, संगीत का विरोध करता था, साथ ही साथ कुरान के अक्षरशः पालन पर यह जोर देता था। इसके संस्थापक कौन थे नक्शबंदी सिलसिला के? तो वो थे ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी। ध्यान रखिएगा, ख्वाजा बहाउद्दीन नक्शबंदी नक्शबंदी सिलसिला के संस्थापक थे तथा भारत में जो इस सिलसिला का प्रचार प्रसार किया था वह किया था ख्वाजा बकी बिल्लाह ने। ख्वाजा बकी बिल्लाह ने इसका प्रचार प्रसार किया था तथा मुगल शासक औरंगजेब नक्शबंदी सिलसिला का अनुयायी था। अगला प्रश्न है कि शुद्ध चांदी का रुपया का आविष्कार किसने किया था? ऑप्शन ए है अकबर, ऑप्शन बी है शेरशाह, ऑप्शन सी है जहांगीर, ऑप्शन डी है औरंगजेब। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन बी शेरशाह। शेरशाह सूरी ने शुद्ध चांदी का रुपया का आविष्कार किया था, जिसका वजन कितना था? तो 118 ग्राम इस सिक्के का वजन था। और सोने का जो सिक्का था शेरशाह के काल में, उसे हम लोग मोहर के नाम से जानते हैं। मोहर सोने का सिक्का था जिसका वजन था 169 ग्राम, 169 ग्राम। इसके साथ ही शेरशाह ने तांबे का भी सिक्का चलाया था जिसे क्या कहा गया था? पैसा। तांबे का पैसा शेरशाह सूरी के शासनकाल में चलाया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कृतियों को उनके लेखक से सुमेलित करके सही कूटों में से उत्तर चुनिए। तो ऑप्शन ए है हकाइके हिंद, पहली जो कृति है वह है हकाइके हिंद, दूसरी कृति है तहजीबुल अखलाक, तीसरी कृति है कुंजुल तिजार और चौथी जो कृति है वह जवामिउल हिकायत। तो यहाँ पर हम लोग पहले देख चुके हैं कि कुंजुल तिजार कृति किसकी है, तो सदरुद्दीन मोहम्मद औफी की। इसके पश्चात हकाइके हिंद के जो लेखक हैं वह है अब्दुल वाहिद बिलग्रामी। तहजीबुल अखलाक के लेखक हैं इब्न मिसवाकिया। इब्न मिसवाकिया जो है तहजीबुल अखलाक के लेखक हैं। और जवामिउल हिकायत जो है बैलक अल कबियाकी की रचना है। यदि हम लोग इस प्रकार से देखें तो ऑप्शन हमारा कौन सा मिल रहा है? ऑप्शन हमारा मिल रहा है ऑप्शन सी। ऑप्शन सी यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है, बघात रियासत का ब्रिटिश साम्राज्य में विलय कब हुआ था? ऑप्शन ए है 1848, ऑप्शन बी है 1850, ऑप्शन सी 1852 और ऑप्शन डी है 1853। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी 1850 को। 1850 में लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में, ध्यान रखिएगा, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में doctrine of lapse के सिद्धांत के आधार पर बघाट रियासत का जो विलय था वह ब्रिटिश साम्राज्य में कर लिया गया था। यहाँ एक अन्य महत्वपूर्ण तथ्य है कि डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के तहत ब्रिटिश साम्राज्य में सम्मिलित की जाने वाली प्रथम रियासत कौन थी? तो वह थी सतारा। सतारा को सर्वप्रथम 1848 ईस्वी में ब्रिटिश साम्राज्य में डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स के अंतर्गत शामिल कर लिया गया था। यहाँ उल्लेखनीय तथ्य है कि जो बघात रियासत थी, बघात रियासत यह हिमाचल प्रदेश में शिमला में स्थित थी। शिमला में यह पर एक पर्वतीय रियासत थी। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने गांधी जी के नमक आंदोलन में भाग लिया था? तो ऑप्शन ए है सरोजिनी नायडू, ऑप्शन बी है राजकुमारी अमृत कौर, ऑप्शन सी है कमला देवी चट्टोपाध्याय, ऑप्शन डी है उपयुक्त में से सभी। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपयुक्त में से सभी। गांधी जी के नमक आंदोलन में सरोजिनी नायडू, राजकुमारी अमृत कौर और कमला देवी चट्टोपाध्याय, इन तीनों महिलाओं ने भाग लिया था। यहाँ उल्लेखनीय तथ्य है, हम लोग देख लेते हैं कि नमक आंदोलन, गांधी जी के नमक आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को। तो यह जो आंदोलन था प्रारंभ कब हुआ था? तो 12 मार्च 1930 ईस्वी को साबरमती से गांधी जी, कहाँ से? साबरमती आश्रम से गांधी जी अपने 79 अनुयायियों के साथ में दांडी के तट पर, दांडी के समुद्र तट पर नमक कानून को तोड़ने के लिए ये यात्रा प्रारंभ किए थे। और गांधी जी 6 अप्रैल 1930 को, 6 अप्रैल 1930 ईस्वी को दांडी के तट पर पहुंचे और क्या किए? नमक कानून, नमक बना करके नमक कानून को तोड़ा था। साबरमती से दांडी के मध्य जो डिस्टेंस है, जो दूरी है, वह कितनी है? 322 किलोमीटर। गांधी जी के इस आंदोलन को या इस यात्रा को सुभाष चंद्र बोस ने नेपोलियन के एल्वा से, एल्वा द्वीप से, जहां नेपोलियन बंदी था, नेपोलियन के एल्वा से पेरिस मार्च से इसकी तुलना की थी। किसने? तो सुभाष चंद्र बोस ने। अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा किसने तैयार की थी? ऑप्शन ए है रहमत अली, ऑप्शन बी है सिकंदर हयात खां, ऑप्शन सी है मोहम्मद अली जिन्ना और ऑप्शन डी है फजलुल हक। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, सिकंदर हयात खान ने पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा रखी थी। यहाँ उल्लेखनीय तथ्य है कि पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग, पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसके द्वारा किया गया था? तो चौधरी रहमत अली के द्वारा इसका पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया गया था। वहीं हम लोग देखें तो मुस्लिम लीग के 1940 मार्च 1940 के मुस्लिम लीग के अधिवेशन में मोहम्मद अली जिन्ना ने पाकिस्तान राष्ट्र की मांग की थी। पाकिस्तान राष्ट्र की मांग की थी किस अधिवेशन में? मार्च 1940 ईस्वी के लाहौर अधिवेशन में, ध्यान रखिएगा लाहौर में यह अधिवेशन हुआ था और इसमें मोहम्मद अली जिन्ना के द्वारा पाकिस्तान राष्ट्र की मांग की गई थी। इसके अतिरिक्त 1940 का, जब 1940 में ही आपका दिल्ली अधिवेशन, दिल्ली में मुस्लिम लीग का अधिवेशन हुआ था, इसी अधिवेशन में पहली बार पाकिस्तान प्रस्ताव की रूपरेखा रखी गई थी। और रखने वाले कौन थे? तो खलीकुज्जमा। खलीकुज्जमा ने क्या किया था? पाकिस्तान प्रस्ताव यह रखा था। और तैयार किसने किया था? तो सिकंदर हयात खान ने इस प्रस्ताव को तैयार किया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है कि भारतीय स्वतंत्रता के समय अंग्रेजी महाराज था, कौन थे अंग्रेजी शासक? तो ऑप्शन में दिया है ऑप्शन ए जॉर्ज पंचम, ऑप्शन बी जॉर्ज षष्ठम, ऑप्शन सी राजा एडवर्ड सप्तम, ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर जो होगा कि भारतीय स्वतंत्रता के समय कौन शासक थे अंग्रेजों के, तो ऑप्शन बी जॉर्ज षष्ठम जो थे अंग्रेजों के शासक थे। ये शासक कब से कब तक थे? तो 1947 से लेकर 1950 तक ये ब्रिटेन के शासक रहे थे। अगला प्रश्न है कि माउंटबेटन योजना या जून 1947 ने निम्नलिखित में से किस या किन किन प्रांतों में लोक निर्णयार्थ संस्तुति की थी? यानी यहाँ पर कि लोग जो है निर्णय करेंगे कि किस देश के साथ जाया जाए, भारत या पाकिस्तान के साथ में। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है option A Sindh, option B Balochistan, option C उत्तर पश्चिम सीमा प्रांत और ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कि ऑप्शन डी उपयुक्त में से सभी। ध्यान रखिएगा ये तीनों प्रांतों में क्या किया गया था, जनमत संग्रह का बात किया गया था माउंटबेटन योजना में, कि लोग डिसाइड करेंगे कि उन्हें भारत के साथ निवास करना है, भारत के साथ रहना है या पाकिस्तान के साथ में रहना है। और माउंटबेटन योजना जो थी वो कब आई थी? यह आई थी 3 जून 1947 को। इसलिए माउंटबेटन योजना को हम लोग जून योजना के नाम से भी जानते हैं। इसी योजना के आधार पर भारत और पाकिस्तान का धर्म के आधार पर बंटवारा हुआ था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है निम्नलिखित जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं भारत का कुल क्षेत्रफल दिया गया है, अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार दिया गया है, साथ ही राज्यों की संख्या दी गई है। तो राज्यों की संख्या कितनी दी गई है? 26। तो ऑप्शन डी यहाँ पे क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। अगर हम उस समय जब यह JPSC का जब यह पेपर हुआ था तो उस समय भारत में राज्यों की संख्या कितनी थी? 28। और आज भी राज्यों की संख्या कितनी है? 28। ध्यान रखिएगा, 28 राज्य वर्तमान समय में भारत में स्थित हैं। अगला प्रश्न है कि भारत का वह कौन सा स्थान है जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर आपस में मिलते हैं? ऑप्शन ए है कन्याकुमारी, ऑप्शन बी है इंदिरा पॉइंट, ऑप्शन सी है नगरकोयल, ऑप्शन डी है रामेश्वरम। तो यह जो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कन्याकुमारी। कन्याकुमारी एक ऐसा क्षेत्र है भारत का जहां पर बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महासागर आपस में मिल जाते हैं। ध्यान रखिएगा, इंडिया का मैप किस प्रकार से है, तो यहाँ अरब सागर है, यहाँ बंगाल की खाड़ी है और नीचे हिंद महासागर है, और यह रहा कन्याकुमारी तमिलनाडु में, और यहाँ पर आकर के ये तीनों आपस में मिल जाते हैं। अगला प्रश्न है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व के देशों में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए है पांचवा, ऑप्शन बी छठा, ऑप्शन सी सातवां, ऑप्शन डी आठवां। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी सातवां। विश्व में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का जो स्थान है सातवां है। तथा ध्यान रखिएगा, जनसंख्या के अनुसार भारत का स्थान दूसरा है, जो कि प्रथम स्थान पर कौन है? चीन। जनसंख्या के अनुसार विश्व का सबसे बड़ा देश चीन है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित उच्चावच आकृतियों पर ध्यान दीजिए तथा पहला है महादेव पर्वत श्रृंखला, दूसरा है मैकाल पर्वत श्रृंखला, तीसरा है छोटा नागपुर पठार और चौथा है खासी की पहाड़ियाँ। तो इन्हें हमें सजाना है कैसे? तो पश्चिम से पूर्व की ओर बढ़ते हुए। तो ध्यान दीजिएगा किस प्रकार से है। सबसे पहले हमारा महादेव श्रृंखला मध्य प्रदेश में, एमपी में महादेव श्रृंखला, उसके बाद मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, एमपी और छत्तीसगढ़ की सीमा पर मैकाल पर्वत, उसके बाद झारखंड में हमारा छोटा नागपुर का प्लेटू है, छोटा नागपुर का पठार है, और उसके बाद राजमहल गैप, जिसे हम लोग राजमहल दर्रा के नाम से भी जानते हैं, जहां बांग्लादेश है। और ठीक ऊपर में जब हम लोग जाएंगे तो मेघालय में गारो, खासी और जयंतिया में से खासी ये है। तो अगर हम लोग पश्चिम से पूर्व देखें तो ऑप्शन में हमारा क्या हो जाएगा? 1, 2, 3 और 4। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाएगा इस उत्तर में, यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न में पढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में से कौन जोड़ा सही नहीं है, नदी और राज्य में मिलाना था। तो ऑप्शन ए है इंद्रावती, कहाँ है राज्य झारखंड। ऑप्शन बी है भीमा नदी Tamil Nadu, option C Luni Rajasthan, option D Ghataprabha Kerala. तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा लूनी राजस्थान। लूनी नदी कहाँ से निकलती है? राजस्थान से। तो कहाँ इसका स्थल है?
तो अजमेर के दक्षिण पश्चिम में, ध्यान रखिएगा, अजमेर के दक्षिण पश्चिम में अरावली पर्वत से लूनी नदी निकलती है तथा कच्छ के रण में क्या होती है? यह लुप्त हो जाती है, कच्छ के रण में लुप्त हो जाती है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही है? यहाँ पर क्षेत्र और मुख्य आर्थिक क्रियाकलाप दिखाया गया है। ऑप्शन ए है लद्दाख, क्या है? सूती वस्त्र उद्योग। ऑप्शन बी है दंडकारण्य, जूट की कृषि। ऑप्शन सी है उत्तरी बिहार, चीनी उद्योग। और ऑप्शन डी है रायलसीमा, चाय के बागान। यहाँ पर जो सही जोड़ा है वह है उत्तरी बिहार। किस लिए प्रसिद्ध है? चीनी उद्योग के लिए। अन्य जो जोड़े हैं वो सभी गलत हैं। अगला प्रश्न है कि भारत के निम्न राज्यों में उच्च से निम्न जनसंख्या घनत्व का 2011 की जनगणना के अनुसार सही क्रम क्या है? तो यहाँ पूछा जा रहा है 2011 के अनुसार जनसंख्या घनत्व को। तो ऑप्शन ए है पंजाब, बिहार, झारखंड, उत्तराखंड। ये चारों क्रम यहाँ पर दिए हुए हैं चार ऑप्शन में। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर ऑप्शन सी सही होगा। भारत में जो वर्तमान समय में सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व है वह किसका है? वह है बिहार राज्य का। और बिहार राज्य का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो 1106, जो भारत में सर्वाधिक है। इसके पश्चात हम लोग देखते हैं तो पंजाब अन्य राज्य हैं बीच में, लेकिन उन्हें हटा दिया गया है। और पंजाब के बाद झारखंड और उत्तराखंड राज्य का ये स्थान जनसंख्या घनत्व के अंतर्गत आता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि ये दो सूची दी गई है जनजाति और मूल राज्य की, इन्हें आपस में मिलाना था। तो पहला था थारू, भील, गद्दी और मुंडा आपका दिया हुआ है जनजाति, और ये रहते कहाँ है? राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और उत्तर प्रदेश से। यदि हम लोग इसे मिलाएं तो किस प्रकार से मिलाएंगे? सर्वप्रथम झारखंड में कौन सी जनजाति निवास करेगी? तो मुंडा। थारू जनजाति कहाँ निवास करेगी? तो उत्तर प्रदेश में। भील कहाँ निवास करेगी? राजस्थान में। और गद्दी कहाँ निवास करेगी? तो हिमाचल प्रदेश में। तो इस प्रकार हम लोग देखें तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ए का 4, ए का 4, बी का 1 और सी का 2, सी। तो ऑप्शन डी हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति की संयुक्त राष्ट्रीय आयोग को किस संविधान संशोधन के अंतर्गत दो अलग निकायों में बांटा गया है? ऑप्शन ए है 42वां संविधान संशोधन, ऑप्शन बी 44वां संविधान संशोधन, ऑप्शन सी 89वां संविधान संशोधन, ऑप्शन डी 93वां संविधान संशोधन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा कि एससी और एसटी की संयुक्त राष्ट्रीय आयोग को 89वें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा दो अलग अलग निकायों में बांटा गया था। इस 89वें संविधान संशोधन के द्वारा संविधान में अनुच्छेद 338 जो कि शेड्यूल कास्ट आयोग से संबंधित है, और इसमें एक जोड़ा गया 338A जो कि शेड्यूल्ड ट्राइब आयोग से संबंधित है। इस आर्टिकल को संविधान में 89वें संविधान संशोधन 2003 के द्वारा जोड़ा गया था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। तो मूल भारतीय संविधान में ध्यान रखिएगा, मूल यानी मूल रूप से जब संविधान क्या हुआ था, पारित हुआ था, तो उस समय भारतीय संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद और अनुसूची थे? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन ए 22 भाग, 395 अनुच्छेद और 8 अनुसूचियां। यदि हम लोग वर्तमान समय में देखें कि वर्तमान में मूल संविधान में कितने भाग, अनुच्छेद और अनुसूची हैं, तो वर्तमान में भी 22 भाग है, 395 अनुच्छेद है और 12 अनुसूची है। यहाँ ध्यान देने योग्य तथ्य है कि क्रम संख्या, जो भागों और अनुच्छेदों की क्रम संख्या है वह क्या है, 22 और 395 ही है। लेकिन यदि हम कुल संख्या अगर काउंट करेंगे संविधान में भाग की, तो कितना हो जाएगा, 25 भाग हो जाएगा। और अनुच्छेदों की जो कुल संख्या होगी वह 465 के ऊपर हो जाएगी। लेकिन क्रम संख्या जो है, नंबरिंग जो है मेरा, वह 22 और 395 ही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो अगला प्रश्न है कि भारत में राजनैतिक दलों से दल बदल की बुराई को किस संशोधन के अंतर्गत अधिनियमित किया गया है? ऑप्शन ए है 52वां संविधान संशोधन, ऑप्शन बी है 54वां संविधान संशोधन, ऑप्शन सी है 56वां संविधान संशोधन, ऑप्शन डी है 58वां संविधान संशोधन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा 52वां संविधान संशोधन 1985 के द्वारा भारत में दल बदल की बुराई को समाप्त करने के लिए अधिनियमित किया गया था। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत करों को केंद्र द्वारा लगाया तथा एकत्रित किया जाता है, लेकिन केंद्र और राज्यों के मध्य वितरित किया जाता है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद 268, अनुच्छेद 269, ऑप्शन सी अनुच्छेद 270 और ऑप्शन डी अनुच्छेद 271। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद 270। अनुच्छेद 270 के अंतर्गत जो कर लगाने का प्रावधान है वह केंद्र सरकार को दिया गया है तथा एकत्रित भी केंद्र सरकार ही करेगी, परंतु वित्त आयोग, ध्यान दीजिएगा, वित्त आयोग की अनुशंसा के आधार पर इसे केंद्र और राज्यों के मध्य क्या किया जाएगा, वितरित कर दिया जाएगा। यहाँ पर वित्त आयोग की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है और वित्त आयोग का जो गठन है आर्टिकल 280 के अंतर्गत किया जाता है। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सुशासन की विशेषता नहीं है? सुशासन की विशेषता नहीं है। ऑप्शन ए है जवाबदेही, ऑप्शन बी है पारदर्शिता, ऑप्शन सी है कानून का नियम और ऑप्शन डी है लाल फीता शाही। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, लाल फीता शाही जो है सुशासन की विशेषता नहीं है। यहाँ अन्य जवाबदेही, पारदर्शिता और कानून का जो नियम है सुशासन की प्रमुख विशेषताएं हैं। लाल फीताशाही हम लोग कहेंगे किसे? तो वैसा लाल फीताशाही हो गया कि जहां पर नियमों को कठोरता के साथ में, नियमों का कठोरता के साथ में पालन करेंगे, कठोरता के साथ में पालन करेंगे। यहाँ पर किसी प्रकार का उत्तरदायित्व नहीं होगा, यानी अनुत्तरदायित्व है। जटिल प्रक्रियाएं हैं, जटिल प्रक्रियाएं यहाँ पर शामिल की गई हैं तथा यहाँ पर सभी का अपना कुछ न कुछ प्रक्रियाओं में निहित स्वार्थ है। तो इन सभी को मिलाकर के हम क्या कहेंगे कि लाल फीताशाही विद्यमान है। अगला प्रश्न है कि मिथकों और कहावतों के रूप में प्रशासन के सिद्धांतों को किसने अस्वीकार किया था? ऑप्शन ए है हर्बर्ट साइमन, ऑप्शन बी है ड्वाइट बाल्डो, ऑप्शन सी है फ्रैंक मैरिनी, ऑप्शन डी है FW rigs. तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए हर्बर्ट साइमन ने मिथकों और कहावतों के रूप में प्रशासन के सिद्धांतों को अस्वीकार किया है। अगला प्रश्न है कि राज्य हर जगह है, यह अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है, यह वक्तव्य किस धारणा की व्याख्या करता है? ऑप्शन ए है कल्याणकारी राज्य की, ऑप्शन बी कम्युनिस्ट राज्य की, ऑप्शन सी लोकतांत्रिक राज्य की, ऑप्शन डी है पुलिस राज्य की। तो यह जो प्रश्न है इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए कल्याणकारी राज्य की जो अवधारणा है उसका यह वक्तव्य जो है इसकी व्याख्या करता है कि राज्य हर जगह है या अंतराल शायद ही कोई छोड़ता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा कि लोक कल्याणकारी जो राज्य है वह आधुनिक शासन व्यवस्था, जो हमारा आधुनिक शासन व्यवस्था है उसका क्या है कि विकास परक अवधारणा है जो किस लिए कार्य करती है? लोक कल्याणकारी राज्य मानव कल्याण के लिए कार्य करती है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, दूसरे प्रशासनिक आयोग के कौन से प्रतिवेदन ने भारत में सुशासन की बाधाओं की पहचान की है? यानी भारत में सुशासन को लाने के लिए प्रमुख बाधाएं कौन कौन सी हैं जो रोड़ा अटका रही हैं सुशासन के क्षेत्र में? ऑप्शन ए है शासन में नैतिकता, ऑप्शन बी है नागरिक केंद्रित प्रशासन या शासन का केंद्र बिंदु, ऑप्शन सी है ई शासन को बढ़ावा, ऑप्शन डी है स्थानीय शासन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, नागरिक केंद्रित प्रशासन और शासन का जो केंद्र बिंदु है। इस प्रतिवेदन के आधार पर क्या कहा था प्रशासनिक आयोग ने कि भारत में सुशासन की बाधाओं की पहचान की थी। सारी बाधाएं इसी टॉपिक के अंतर्गत दी गई हैं। अगला प्रश्न है कि भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के तहत जिला योजना समिति का गठन होता है? जिला योजना समिति का किसके अंतर्गत गठन किया जाता है? ऑप्शन ए है अनुच्छेद 243 ZD, option B है अनुच्छेद 244 ZD, option C है अनुच्छेद 242 ZD, option D है अनुच्छेद 243 ZE। तो यहाँ इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए अनुच्छेद 243 ZD के अंतर्गत भारत में जिलों में जिला योजना समिति का गठन किया जाता है। और यदि हम लोग देखें अनुच्छेद 243 ZE तो इसके अंतर्गत महानगर योजना समिति का गठन किया जाता है। वहीं अनुच्छेद 244 ZD और अनुच्छेद 242 ZD का भारतीय संविधान में किसी भी प्रकार का कोई उल्लेख नहीं मिलता है। अगला प्रश्न है कि 14वें वित्त आयोग की सिफारिशों के आधार पर संघीय करों के कुल आय का हिस्सा केंद्र से राज्य के मध्य के लिए निश्चित किया गया है। ऑप्शन ए है 32%, ऑप्शन बी है 37%, ऑप्शन सी है 42%, ऑप्शन डी है 41%। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी 42%। 14वें वित्त आयोग का जो गठन किया गया था वो आर्टिकल 280 के अंतर्गत वित्त आयोग का गठन किया जाता है। और 14वें वित्त आयोग का जो कार्यकाल था वह 2015 से लेकर 20 के लिए वित्त के विभाजन से संबंधित था। इस आयोग की जो अध्यक्षता थी किसके द्वारा की गई थी? तो वाईवी रेड्डी के द्वारा 14वें वित्त आयोग की अध्यक्षता की गई थी। वहीं हम लोग देखें तो 15वें वित्त आयोग की जो अध्यक्षता थी वह एनके सिंह के द्वारा की गई थी। एनके सिंह के द्वारा अध्यक्षता की गई थी। इसकी जो अवधि थी वह 2020 से लेकर 2025 तक की थी। यहाँ आप लोगों को बताना है कि 15वें वित्त आयोग के आधार पर केंद्र और राज्य के जो मध्य जो हिस्सा तय किया गया है उसका प्रतिशत क्या है, इसका कमेंट आप कर सकते हैं कि 15वें वित्त आयोग के आधार पर केंद्र तथा राज्य के मध्य कितना प्रतिशत संघीय करों के का बंटवारा के लिए किया गया है। अगला प्रश्न है, national green tribunal NGT Bharat सरकार द्वारा स्थापित किया गया था। ऑप्शन ए है 2008, option B 2009, option C 2010, option D 2011। तो इसका जो गठन है NGT का कब किया गया था? ऑप्शन सी 2010 में। तो आप ध्यान रखिएगा 18 अक्टूबर 2010 नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल का गठन किया गया था। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो मुख्यालय NGT का नई दिल्ली में है। वर्तमान समय में NGT के अध्यक्ष कौन है? आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, भारत के परिप्रेक्ष्य में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जलवायु परिवर्तन के दुष्प्रभाव के संदर्भ में सत्य नहीं है? ऑप्शन ए है क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म की स्थापना, ऑप्शन बी है नेशनल एडॉप्टेशन फंड के अंतर्गत 100 करोड़ रुपए का प्रारंभिक कोष के रूप में निवेश, ऑप्शन सी है हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के सन सिटी में आयोजित बेसिक की 19वीं बैठक में शामिल न होना। ध्यान रखिएगा, यह करंट अफेयर से संबंधित यह प्रश्न था। तो इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी कि दक्षिण अफ्रीका के सन सिटी में आयोजित बेसिक की 19वीं बैठक में शामिल न होना। तो आज हम लोग अपने 20-20 Series के अंतर्गत कुल 35 प्रश्नों को देख चुके हैं जो पूर्व के JPSC की प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछा गया था। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को यहां से कुछ नवीन तथ्यों की जानकारी प्राप्त हुई होगी तथा आने वाले प्रतियोगी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से यह सेशन अत्यंत ही महत्वपूर्ण रहा होगा। यदि आप लोगों को मेरा यह प्रयास पसंद आ रहा है तो मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं इस प्रकार के वीडियोज़ लाता रहता हूँ तथा आप लोग इसी प्रकार से अपने सुझाव और जो भी विचार हैं वो कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.